Hi everyone, it's me Anjali Verma, your educator, and आज की इस वीडियो में हम लोग इंट्रोडक्शन देखने वाले हैं of our second chapter of chemistry, जो कि है acids bases and salts. तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं सिलेबस कि इस पूरे चैप्टर में हम लोगों को क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है। उसके बाद हम acids और बेसेस को अच्छे से थोड़ा डिटेल में समझ लेंगे। तो सबसे पहले देखो, अगर हम इस चैप्टर की बात करें तो सबसे पहले तो बेसिक हम यही पढ़ेंगे कि acids क्या होते हैं, बेसेस क्या होते हैं। अ, अगर हम डेफिनेशन की बात करें, so in terms of H plus ion क्या डेफिनेशन होगी, तो देखो acids ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं ना जो कि H प्लस आयन को फर्निश करते हैं इन एक्वस मीडियम, क्योंकि आप लोगों को पता है अगर कोई भी आयन फॉर्मेशन होना है ना, सो इन दैट कंडीशन पानी की प्रेजेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। अगर हम बेसिस की बात करें तो वो ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं जो कि OH माइनस आयन को फर्निश करते हैं again in the aqueous solution. तो बेसिक डेफिनेशन क्लियर हो गई। फिर उसके बाद अगर हम बात करें सॉल्ट की, तो जब भी एसिड और बेस आपस में रिएक्ट करते हैं तब बनता है सॉल्ट और इसके साथ साथ बनता है पानी। इस रिएक्शन को हम कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, और ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन हम लोग इस चैप्टर में भी पढ़ेंगे। उसके बाद जो जनरल प्रॉपर्टीज होती हैं acids और बेसेस की, हम लोग वो पढ़ते हैं। फिर एग्जाम्पल्स एंड यूजेस, हम कैसे acids को यूज कर सकते हैं, acids के अगेन टाइप्स भी होते हैं उनको भी हम देखेंगे, ठीक है, कैसे हम यूज कर सकते हैं। इंडिकेटर्स का कॉन्सेप्ट हम समझते हैं कि कैसे हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कौन सा सब्सटेंस एसिडिक है कौन सा बेसिक है, ये हम इंडिकेटर्स की हेल्प से करते हैं। तो इंडिकेटर्स भी हम लोग अच्छे से पढ़ेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में इन डिटेल, ठीक है। उसके बाद अभी मैंने आप लोगों को क्या बताया, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। फिर उसके बाद पीएच का कॉन्सेप्ट हम समझते हैं, this is very very important. PH की हेल्प से हम ये पता लगाते हैं कि अगर कोई एसिड है तो कौन सा सब्सटेंस जो है, जैसे मान लो दो हमारे पास acids हैं, ठीक है, इन दोनों में से ज्यादा एसिडिक कौन होगा, क्योंकि इंडिकेटर हमें ये तो बता देगा कि अगर मेरे पास एक एसिडिक है एक बेसिक है तो ये एसिडिक है और ये बेसिक है, ठीक है, हमें पता चल जाएगा by the help of indicators. But अगर मेरे पास दो acids हैं तो ये जो इंडिकेटर है ना ये सेम कलर दिखाएगा इन दोनों ही acids में, विच मीन्स यहाँ पर मैं ये नहीं पता लगा सकती हूँ कि कौन सा स्ट्रांगली एसिडिक है कौन सा वीकली एसिडिक। तो उसके लिए आता है पीएच का कॉन्सेप्ट, ठीक है। अब यहाँ पर जो लोगैरिथम से रिलेटेड हमारी डेफिनेशन होती है जो हम क्लास इलेवेंथ में पढ़ते हैं वो आप लोगों को क्लास 10th में नहीं पढ़नी है, ठीक है। फिर उसके बाद पीएच की importance in our everyday life, यहाँ पर हम पूरा न्यूट्रलाइजेशन का ही कॉन्सेप्ट अच्छे से पढ़ रहे होते हैं। उसके बाद पूरा सॉल्ट है एंड ये सॉल्ट वाला टॉपिक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर से जो केमिकल नेम है, जनरल नेम है कंपाउंड्स के, प्रिपरेशन मेथड्स हैं, वो सारी पूछी जाती हैं। जैसे देखो Preparation and uses of sodium hydroxide, chlor alkali process इसको कहते हैं, very important process it is. उसके बाद है ब्लीचिंग पाउडर, बेकिंग सोडा है हमारे पास, washing soda, plaster of Paris, even gypsum आ जाता है यहीं पर। इन सब की प्रिपरेशन रिएक्शंस, ये तो इनके जनरल नेम है, इनके केमिकल नेम क्या होते हैं, केमिकल फॉर्मूलाज क्या होते हैं, ये सब कुछ हमें देखना होता है इस चैप्टर में, ठीक है। तो आई होप सिलेबस तो आप लोगों को समझ में आ ही गया होगा। अब देखते हैं कि आखिरकार ये जो एसिड है ये क्या होता है। अभी हमने देखा एसिड एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि H प्लस आयन, जिसको हम क्या कहते हैं हाइड्रोजन आयन, या फिर H three O plus ion जिसको हम हाइड्रोनियम आयन कहते हैं, ये प्रोड्यूस करता है इन वाटर। इन वाटर का मतलब क्या है कि एक्वस सोल्यूशन में ही जो आयन है वो फॉर्म होगा। अगर हम HCl की बात करें, आपको पता है इसको हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी कहते हैं, बट इसको आप एसिड तभी कहोगे जब ये पानी में डिसॉल्व है। अदरवाइज जो HCl होता है ना वो हाइड्रोजन क्लोराइड गैस कहलाता है। अगर हम गैशियस फॉर्म में इसकी बात करेंगे ना तो इस केस में H प्लस आयन फर्निश नहीं होगा। So this is not an acid, it is called an acid only when it is dissolved in water. Is it clear? उसके बाद ये खट्टे होते हैं स्वाद में, ठीक है। एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे लेमन है, आपको पता है लेमन काफी खट्टा होता है, क्यों? क्योंकि लेमन में सिट्रिक एसिड होता है, तो क्या है उसमें? एसिड। जितने भी एसिडिक चीज़ें हैं, जितने भी एसिडिक सब्सटेंसेस हैं, सब हमारे पास खट्टे होते हैं। So these are sour in taste. इनका जो पीएच है वो सात से कम आता है, और ये पीएच क्या है इस कॉन्सेप्ट को हम डिटेल में स्टडी करेंगे, सो डोंट वरी, अभी के लिए लर्न कर लो कि पीएच सात से कम होगा। ये कोरोसिव होते हैं नेचर में, क्योंकि आपको पता है कोई भी एसिड अगर पड़ जाता है स्किन में तो हमारी स्किन खराब हो जाती है। एसिड अटैक्स के बारे में आप लोगों ने सुना होगा, सेम वहीं से आप रिलेट कर सकते हो कि ये काफ़ी ज़्यादा कोरोसिव खतरनाक होते हैं नेचर में। फिर अगर हम लिटमस की बात करें जो कि एक इंडिकेटर होता है, तो जो एसिडिक सब्सटेंसेस हैं या कोई भी एसिड है वो उसका रंग कैसे बदलेगा, सो ब्लू लिटमस को ये रेड में चेंज कर देते हैं। लर्न करना बहुत आसान है, रेड डेंजर का ही सिंबल होता है या फिर सिग्नल होता है आप कह सकते हो, है ना। सो डेंजर का सिग्नल क्या है हमारे पास? रेड। और ये एसिड भी तो क्या है, बहुत ज़्यादा डेंजरस है, तो इसीलिए यहाँ पर से हम कोरिलेट कर सकते हैं कि अगर हम बात कर रहे हैं एसिड की, सो ये ब्लू लिटमस को रेड में चेंज करेगा। उसके बाद एग्जाम्पल्स तो हमने देख ही लिए हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, सल्फ्यूरिक एसिड है, H N O three nitric acid है, सिट्रिक एसिड अभी मैंने आपको बताया। ऐसे ही बहुत सारे acids हमारे पास हो सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम देख लेते हैं कि आखिरकार ये बेस क्या होता है। डेफिनेशन तो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ही ली थी कि बेस एक ऐसा सब्सटेंस होता है जो कि हाइड्रोक्साइड आयन OH माइनस आयन को फर्निश करता है इन वाटर, यानी कि इन एक्वस सोल्यूशन।
बेसिक सब्सटेंसेस का जो पीएच होता है वो आता है सात से ज्यादा, और ये पीएच ऐसे नहीं लिखना है आपको, ऐसे लिखना है small P and capital H. यहाँ पर आई थिंक पीपीटी में थोड़ा सा गलत लिखा हुआ है, इसको आप लोग करेक्ट कर लो, small P and capital H, ठीक है, ऐसे आप लिखते हो। ये जो स्मॉल पी है ये पोटेंस यानी कि ताकत बताता है किसकी, एच यानी कि H प्लस आयन की। तो आपको इस तरीके से लिखना है small P and capital H, ठीक है। अब ये जो बेसेस है ना ये कड़वे होते हैं स्वाद में, बिटर होते हैं। तो लर्न कैसे करेंगे, B for base and B for bitter. तो बेसेस क्या होंगे, बिटर होंगे, कड़वे होंगे स्वाद में। Also these are soapy to touch, ये लर्न करना भी सिंपल है। जो सोप्स होते हैं ना नेचर में, सोप्स होते हैं नेचर में बेसिक, ठीक है। तो बेसिक है तो ऑब्वियसली ये जो जितने भी बेसेस हैं हमारे पास they will be soapy to touch. उसके बाद देखो यहाँ पर ब्लू लिटमस को रेड में चेंज कर रहे थे, तो यहाँ पर ऑब्वियसली रेड लिटमस को ब्लू में चेंज करेंगे बेसिस। वैसे भी लर्न करना सिंपल है, B for base, B for bitter and B for blue. समझ में आ गया। एग्जाम्पल्स देखो, sodium hydroxide, N H four O H, ammonium hydroxide, potassium hydroxide, ये सब बेसेस होते हैं। आप एक और टर्म पढ़ रहे होगे एंड एंड में, मैं आपको पढ़ाऊंगी एल्कली। एल्कली ऐसे बेसेस होते हैं जो वाटर सॉल्यूबल होंगे। अगर कोई भी ऐसा बेस है जो कि वाटर सॉल्यूबल नहीं है तो उसको हम क्या कहेंगे, उसको सिर्फ बेस कहेंगे, उसको आप एल्कली नहीं कह सकते हो। अगर कोई भी ऐसा बेस है जैसे कि सोडियम हाइड्रोक्साइड है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, जो वाटर सॉल्यूबल है, सिर्फ आप उसको ही एल्कली कह सकते हो। क्लियर हो गया। तो जो बेसिक कॉन्सेप्ट है, बेसिक इंट्रोडक्शन है, वो हमने यहाँ पर देख लिया है, आप लोगों को मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। एक और चीज़ बता देती हूँ, जैसे यहाँ पर पीएच सात से कम है, यहाँ पर पीएच जो है सात से ज़्यादा है, वैसे ही अगर हम बात करें सॉल्ट की, सो अगर हमारे पास कोई न्यूट्रल सॉल्ट है तो उसका पीएच होता है सात के बराबर, ठीक है। तो आई होप यार ये सारी चीज़ें आप लोगों को अच्छे से क्लियर हो गई होंगी। ऐसे ही पूरे चैप्टर की जो टॉपिक वाइज वीडियोस हैं वो आपके लिए मैं लेके आने वाली हूँ। So just stay tuned. Maths के लिए भी वीडियोस मैं अपलोड कर रही हूँ, सारी वीडियोस चैनल पे आप लोगों को मिल जाएंगी। So just stay tuned and channel पे बने रहो, सब्सक्राइब कर लो चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye everyone, take care and all the very best.